तिकोने अद्भुत पहाड़ माटेहॉर्न पर हवा में तैरता गोंडोला swiss alps का पूरा नज़ारा दिखाता हुआ। केबिन की लेदर की सीटें क्रिस्टल से सजी हैं और जब गोंडोला 170 मीटर की ऊंचाई पर पहुंच जाता है तो केबिन की सतह से इलाके के ग्लेशियर लैंडस्केप का नज़ारा देखा जा सकता है। इसे एक खास कांच संभव बनाता है जो बिजली की मदद से पारदर्शी हो जाता है।
ये बहुत ही अद्भुत है, मुझे पसंद है। वाव।
You are like in the sky.
जैसे आप आसमान में हैं, उसे छू रहे हैं।
Sky.
Super. Und es ist ein fantastisches
super, बहुत ही अच्छा आइडिया है, कुछ नया, बढ़िया।
Gut.
Matterhorn glacier ride Europe का सबसे ऊंचा और सबसे लग्जरी रोपवे है। सैरमाट बैगबान एजी ने इसे बनाने में 4.5 करोड़ यूरो का निवेश किया है।
मेरे ख्याल से ये रोपवे राइड का उत्सव है। क्रिस्टल गोंडोला का एहसास, पिनिनफरीना का डिजाइन किया हुआ, बाहर भी क्रिस्टल, अंदर भी क्रिस्टल, शीशे का फ्लोर।
गोंडोला का डिजाइन पाओलो पिनिनफारिना ने तैयार किया है। इटली के डिजाइनर घराने के पाओलो इस प्रोजेक्ट के साथ नई बुलंदियां तय करना चाहते थे।
लोग कहते हैं वाओ, क्योंकि उन्हें इसकी उम्मीद नहीं थी इस ऊंचाई में ये लग्जरी पाने की। मैं समझता हूं कि ये इस बात का सबूत है कि डिजाइन की कोई लिमिट नहीं है।
इस गोंडोला की मदद से पिनिनफारिना इतिहास रचना चाहते हैं।